जहिन, विवस कई सारे कैंड़ेट जो क्लास 12 में हैं, जी हाँ, वो 10 प्लस 2 में हैं और अगले साल उनको एक्जाम देना है जो कैंड़ेट कॉमर्स, बायलोजी या आर्ट्स बैग्राउंड से हैं, उनके मन में ये कन्फ्यूजन रहता है कि वो NDA का एक्जाम नहीं दे सकते हैं और साथ में एक कन्फ्यूजन ये भी है कि 10 प्लस 2 के बाद ही ये एक्जाम दे सकते हैं और ये कन्फ्यूजन बहुत नैचरल है क्योंकि आप इदी नेवी, आमी या एरफोर्स में जो एरफोर्स की टेक्निकल या नौन टेक्निकल, नेवी की SSR या डबल या आर्मी की कई सारी जो इंट्रीज हैं की 10 प्लस 2 लेवल पे उसमें वो क्वालिफिकेशन 10 प्लस 2 क्वालिफाइड मांगते हैं उसमें वो परसेंटेज इंडिकेट करते हैं अपनी एलिजबिल्टी क्राइटेरिया में, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में तो ऐसा यह कंफ्यूजन बहुत नॉर्मल है कि यह हो सकता है एंडिय में भी सेम क्राइटेरिया होगा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वो चाहते हैं कि 10 प्लस 2 क्वालिफाइड रहे या साइंस बैग्राउंड से रहे तो हम इसी कुछ कंफ्यूजन के ऊपर डीटेल में इस वीडियो में बात करेंगे मैं राजकुमार सोनी तो बेसिकली इस वीडियो में हम क्वालिफिकेशन की बात करने वाले हैं NDA Army, NDA Navy, NDA Air Force और साथ में Naval Academy के भी तो यह बेसिकली यह जो तीनों इंट्रिया हैं और साथ में Air Force में Airman लेवल की दे नेवी में Sailors लेवल की और जिसको तीनों आप बोलें Air Force, Navy and Army में जवान लेवल की जो इंट्रिज हैं उसके बारे में जो क्वालिफिकेशन उसके बारे में बात करेंगे तो यह देखिए NDA 2 क्वालिफिकेशन जो की अभी अभी हाली में इसका एक्जाम होने वाला है NDA 2 जिसका फॉर्म लास्ट मंथ प्रॉबबली आया था तो इस नोटिफिकेशन के एक्वार्डिंग NDA 2 जो की साल में दो बार होता है तो नैशनल डिफेंस अकाडमी का जो यह नोटिफिकेशन है 2-0-2-1 का 2 का बिसिकली यह लेटिस्ट नोटिफिकेशन है और इस नोटिफिकेशन के एक्वार्डिंग जो क्वालिफिकेशन आप देखिए आमी विंग आप ध्यान रखेंगे NDA के में 3 विंग है आर्मी विंग, एरफोर्स विंग और नेवी विंग तो यह आमी विंग की जो है NDA की जो आमी विंग है उसमें जो क्वालिफिकेशन चाहिए 12th क्लास पास और 10 प्लस 2 पैटर्ण मतलब यहां पे तो इन्होंने लिख स्ट्रीम से जो हैं बाइलोजी से हैं आर्ट से कॉमस से मैं तो आप अपलाई कर सकते हैं तो यह बहुत बड़ा यह गुड़ न्यूज है NDA आन्मी के लिए और और नॉर्मली आर्मी में हम सब जाना चाहते हैं आर्मी की उनिफार्म हम सबको बहुत पसंद है, आर्मी की स्ट्रेंग्ट बहुत चाहता है, आर्मी के ऊपर जो मोवी बनी है, ओरी अटाक, सर्जिकल स्ट्राइक जिसमें आपने सुना सारी चीजों को, हाव जो जो बेस्ट गायलॉग था, तो वो चीजें काफी हमको करते हैं, तो NDA आमी का हमारा सपना पूरा हो सकता है, यदि आप 10 प्लस टू में किसी भी स्ट्रीम से हैं, यदि हम एरफोर्स विंग की बात करें, फॉर एरफोर्स विंग और नेवल विंग ऑफ नेशनल डिफेंस अकाडमी, और फॉर देन प्लस टू कैडट इंटरी स्की इंडिया नेवल अकाडमी, टीनो इंट्रीज के लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए, वो हैं फिजिक्स, केमेस्ट्री और मैथमेटिक्स ऑफ 10 प्लस टू, यहां पे जो कॉमर्स बैग्राउंड या आर्स या बैलोजी से हैं, वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इन दो महीना बात तक भी आप उस अपने जो क्वालिफिकेशन की जो सर्टिफिकेट है, मार्क सीट एट्सेटरा जो डॉकुमेंट है, उसको आप सब्मीट कीजिए, यह आप नहीं सब्मीट करते हैं, तो आपको ट्रेनिंग से बाहर कर दिया जालेगा, तो बेसिकली यह अच अच्छा जुज है इसमें, पिछले स्लाइड में हमने देखा कि आप आफ्स, कॉमर्स, बालोजिस हैं, तो भी अपलाई कर सकते हैं, आप आप आमी में ओफिसर बन सकते हैं, एयर फोर्स और नीवी में ओफिसर नहीं बन सकते हैं, यह आप 10 प्लस 2 कॉलिफाई नहीं किये ह तो भी आप तीनों सेनाओं में officer बन सकते हैं बसरते कि आप जो relevant documents है वो आपको time पे produce करना होगा वो आपको detail में notification में mention है तो यहाँ पे एक और confusion में आपको दूर कर दूँ कि यदि आप 10 प्लस 2 में हैं तो भी आप NDA के exam में apply कर सकते हैं और यदि आप math से हैं तब तो आप तीनों सेनाओं में officer बनने का chance जाएं यदि आप math से नहीं हैं commerce, arts या biology से हैं तो किवल आप army wing में जा सकते हैं 10 प्लस 2 में आप हैं तो भी आपको exam देना बाकी है तो भी अब यदि मैं air force में ये technical branch की में बात करूँ जहां पर आप airman बनते हैं आप जवान बनते हैं तो यहां पर आप देखिए कि यहां पर ग्रूप X जिसको आप technical cadre बोलते हैं except education branch तो यहां पर जो qualification चाहिए math physics and English जो की percentage भी यहां पर दिया हुआ है मतलब आप यदि arts commerce या biology से हैं तो air force में कि airman में आप technical group में नहीं जा सकते हैं और साथ में यहां पर यह भी दिया गया कि three years diploma तो यह तो जो diploma holder है उनके लिए तो यहां पर मैं आपको यह बाता दू कि आप सेना में यदि आप arts commerce या biology background से हैं तो आर्मी में officer बन सकते हैं बट air force में आप न तो officer बन सकते हैं कुछ exception को छोड़के और नहीं आप airman में टेक्निकल group में जा सकते हैं तो यहां पर आप देखेंगे कि 10 प्लस टू जो qualification है पास्ट मांगा गया है और साथ में एनी stream subject तो यहां पर एक और बात ध्यान देने वाली है कि पहली बात कि आप 10 प्लस टू appearing है तो भी आप air force में airman नहीं बन सकते हैं आप air force के technical या non-technical group को नहीं join कर सकते हैं आप 10 प्लस टू में यदि आपका physics chemistry math से तभी जा के technical join कर सकते हैं या आप यदि technical group यदि आपकी कोई और stream है फर example आपकी biology है commerce है या arts है तो आप 10 प्लस टू में air force में non-technical group में आप airman बन सकते हैं यह qualification यह चीछे हैं यहां पर धियान देने वाली अच्छी बात यह भी है कि आप 10 प्लस टू में पढ़ाई कर रहे हैं तो भी आप technical या non-technical group में आप air force में join नहीं कर सकते हैं लेकिन अच्छी बात यह है कि आप commerce से हैं arts से हैं biology से हैं तो भी आप non-technical group के थूँ 10 प्लस टू qualify करने के बार आप non-technical group में airmen बन सकते हैं air force में अब मैं navy की बात करूँ जो की मेरा फेवरिट है paying an ex navy so navy sales requirement यादि आप double a artificial apprentice की बात करें तो यहाँ पे 60% आपको होना चाहिए 10 plus 2 qualified देखिए ध्यान दिंगे qualified होना चाहिए मतलब appearing candidate apply नहीं कर सकते और साथ में maths and physics होना चाहिए फिर वही बार आप आर्मी में officer बन सकते हैं NDA के थुरू NDA आर्मी के थुरू यदि आप कुसी भी background से हैं लेकिन आप नेवी में artificial apprentice join नहीं कर सकते हैं और यहाँ पर आप SSR की बात करें तो यहाँ पर भी आपकी maths and physics होनी चाहिए 10 plus 2 में और इसमें भी आपको qualified होना चाहिए तो maths important है यहाँ पर maths तो कहने के बाद फिर से हुआ गई आप नेवी में जो सेलर्स की जो दो अच्छी इंट्री है SSR और AA 10 plus 2 लेवल पर तो उसमें आप सेलर्स नहीं बन सकते हैं यदि आपके पास maths नहीं है तो लेकिन आप आर्मी विंग में NDA के थूँ आपसर बन सकते हैं ना आमी सोल्जर की qualification की बात करें यह तो हमने एरफोस और नेवी देख लिया आप आमी सोल्जर की यह नहीं हम आर्मी में सोल्जर टेकनिकल ग्रूप mee बात करें ठेकनिकल आमस्स आयर डिफेंस तो यहां पे सोल्ज़र टेकनिकल ग्रूप में आपको देखिए physics, chemistry and maths चाहिए तो maths आ गया मतलब आप किसी और भीbench के अलपाव तो आप अप्लाइन नहीं कर अकर सकते enduring Technical Aviation Ammunition Examiner जो है उस ग्रूप में नहीं चाज सकते हैं देन soldier clerk जी बात करें यहाँ पर storekeeper technical all arms में सारे department तो यहाँ पर 10 plus 2 जो है एनी इस्ट्रीम यह एक अच्छी न्यूज है आपके तो आप soldier clerk बन सकते हैं यदि आप arts, commerce, science stream से हैं बाखी जो है relevant qualification यहाँ पर दिया गया है यदि soldier nursing assistant की बात करें तो nursing का आप समझते ही हैं यह medical से related है तो यहाँ पर आपको biology होना चाहिए तो यह तो हमारे basically biology वालों के लिए हैं और साथ में सिपाही जो है फार्मा डिपाने में ग्रूप में इस्ट्री में ट्रेड जिसको आप बोलें medical में तो वहाँ पर 10 प्लस टू intermediate exam pass with a deep pharma एंड यह सारी qualification तो यह तो हमारा उतना कंसर्व नहीं है जो biology से हैं वो यह चीजों को देख सकते हैं मेरा यह वीडियो बनाने का मकसद यह था कि बहुत सारे candidates के मन में बहुत सारे पेरेंट्स के मन में confusion है कि नेवी में यहीं सेलर्स बनने के लिए यह एर फोस में टेक्निकल ग्रूप जोइन करने के लिए मैस चाहिए यह 10 प्लस टू क्वालिफाइड चाहिए तो कैसे कोई आर्ट्स, कॉमर्स या बाइलोजी से सेना में इंडिया आर्मी जोइन कर सकता है जी यहां जोइन कर सकता है और सबसे अच्छी बात कि आप 10 प्लस 2 में यह अभी अगले साल आपको एक्जाम देना है तो भी आप अपलाई कर सकते हैं बहुत सारे candidates अपलाई करते हैं तो यह यह बहुत अच्छी नियुस है यदि आप soldier nursing assistant veterinary की बात करें जो कि यह animal के जो डॉक्टर होते हैं तो यहां पर भी आपको नॉर्मल बात है आप यदि वेटनरी डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं नर्सिंग में जाना चाहते तो बाइलोजी होना चाहते है तो वीवस म मुझे उमीद है कि यह informative वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा यदि अभी भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजे और यदि सब्सक्राइब कर लिया है तो like, share and comment करके मुझे आप और energy तीजे ताकि ऐसे ही बैतरीन वीडियो मै मैं आपकी तैयारी के लिए बना से को, thank you so much for watching, best wishes get selected, जैहिन!